हालो एवरीवन आप सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है लास्ट व्यूडियो में हमने केटी जी के बारे में पढ़ा था केटी और वांडर वॉल्स क्यादार पर एंड्रूद के एक्सपेरिमेंट को पढ़ा था तावित क्या था चीक है आज हम मैंने बत पने महत्व क्या है इस क्रामतिक पर इघटना था अब भूत महत्वपूण है यह प्रिटिकल फिनोमीना एक गेश्टों के लिए बहुत महत्वपूण चीज देखिए क्या होता है मैंने आपको अगर याद हो तो आपको मैंने बताया था कि किसी गेश पर अगर दाब लग लिक्विड में परिवर्तित करना है यानि कि गेस को द्रव में परिवर्तित करना है तो दाव महत्वपून नहीं है अब तक हम दाव करते हैं यह लगा है जो वेश इंपोर्टन जो प्रॉपर्टी है वह ताप वह है कि गेस का मालीजे एक फिक्स टेंपरेचर है उस टेंपरेचर के नीचे वाली यह मालीजे टेंपरेचर है इस टेंपरेचर के नीचे दाव लगाकर प्रेशर लगाकर जैस को लिक्यूड में बदल सकते हैं तो टी सी वहत आप है जिसके नीचे दाब लगाकर गेज को लिक्विड में परिवर्टित किया जा सकता है लेकिन इसके ऊपर दाब लगाकर गेज को लिक्विड में परिवर्टित नहीं किया जा सकता है जो अब तक हम कहते आ रहे थे गिन उस दाब लगाया और गेज किसमें कनवर्ट होगे लेक्विड में नहीं उस कंड़ में निक्विड में तभी कनवर्ट होगी जब दाब का मान कहत pathetic temperature के बराबर या उससे कम तो critical temperature वह temperature है जिस पर किसी जा सकता है दाब नहां डाब कर लेकिन इसी temperature के संगत यह पर संगत जो दाब होगा वो critical pressure कहलाएगा उस यानि कि क्रांतिक दाब कहलाएगा ठीक है और इस क्रांतिक ताप और दाब के संगत जो आयतन होगा यानि PC Пос 일 k Kita संगत कर्यसपूंडिंग जो आयतन होगा संगत आयतन होगा वो ग्रांतिक आयिंगा कहला है प्लाक उधा की सिखे इस और लिधि कर दाब में वंपन लोल प्ले करता है निकिुल नि시는 को दाब लगा कर लिक्विदिक के एदा सकता है critical temperature के लादा लेकिन अगर temperature का मान इस critical temperature से ज़्यादा है तो चाहिए आप कितना ही दाफ लगा लो उस गेस को liquid में परिवर्टीट नहीं किया जा सकता अब इसके लिए Andrews नामक विग्यानिक ने वास्तविक गेसों के लिए ताप के साथ ग्राफ प्लोट किया कैसे अब के साथ variation होता है ठीक है पी और वी वक्र खेंचे उन्होंने तो वास्तविक गेसों का पी वी वक्र देखे क्या होता है समतापी वक्र बोलते है इसको तो वास्तविक गेसों का समतापी वक्र देखे इस पर क्या है देखे कैसे ग्राफ आया यह पी और वी ग्राफ है ठीक है एंड्रियूज ने बनाये थे टीवी वी ग्राफ स्टार्टिक में देखे क्या होता है जिसी यह ग्राफ फर्स्ट ग्राफ इस तरह से आया यह सीधे है थोड़ा जान रखें आप ठीक है सेकिंड ग्राफ थोड़ा इस तरह से आया थेर्ड ग्राफ इस तरह से आया फोर ग्राफ इस तरह से आया देखे क्या है मैं पॉइंट डिनोट कर रहा हूं यह यह पॉइंट ए है ठीक है यहाँ point B है यह C है और यह D है clear फिर यह है E यह F G H फिर यह I फिर यह J ठीक है यहाँ पर K और यह L इस सदा आगे की graph है यह जो graph है यह 13.1 degree centigrade पर लिया गया यह CO2 के लिए खेंचा गया यह जो graph है यह जो graph लिया गया यह 13.1 degree centigrade पर है clear यह 21.5 पर है यह लगबग 31 degree पर है लगबग ठीक है फिर यह और बढ़ाते चले गए 35-36 के आप पास है देखे क्या है क्या मतलब इस graph को समझी यह समताफी वक्र कलाता है किसने बनाया था एंड्रियूज नामत विग्जानिक डिजाइन क्या था एंड्रियूज थीक है सेंट एंड्रियूज ने डिजाइन क्या था देखे क्या है पहले बात करते हैं तेरा पॉइंट एक डिग्री सेंटी ग्रेट पर जैसे ही आयतन कम किया यह उपर की तरफ जा रहा है यह जा रहा है यह ध्यान रखना यह यह बढ़ता जा रहा है जैसे दाब कमान थोड़ा बढ़ाया आयतन कमान कम हुआ पॉइंट बी पर आया फिर बी से गेस का द्रवी करण प्रारंब हुआ लिक्विड में कनवर्ट होना इस्टार्ट हुए जैसे दाब बढ़ता जा रहा है लिक्विड में परिवर्ट हुआ एक छेती ग्रेखा के रूप में प्राप्त हुआ फिर सी तक कंप्रिए रूप से लिक्विड बन गया याने कि ए से बी तो क्या हुआ आयतन में दाब बढ़ा छ 20 बढ़ा वी में कमी ठीक है पर क्या हुआ वी पर द्रवी करण प्रारंब हुँआ ग्येस द्रव में परिवर्ट से Brave होना स्टार्ट हुए ये प्रारंब किसमें वॉल्यूम ऐसे कैसे आ रहा है। clear, अब जिसे टेंपरेटर थोड़ा बढ़ाया हमने जो ठेटीज लाइन है जो ठेटीज लाइन है जो ठेटीज लाइन यह चोटी हो गई, यह यह यानि कि यह यह से आयटन कम होना शुरूआ दा बढ़ने पर, एफ पर क्या हुआ। द्रविकन परारंब हुआ, जीर तक complete द्रविकन हुआ, फिर edge तक गया, ठीक है, जैसे जैसे temperature बढ़ाएंगे, तो यह जो point है, यह बिल्कुल एक point के रूप में रह गया, जैसे 31 degree centigrade temperature किया, 31 होते ही gas किसमे convert होगे, liquid में, एक point के रूप में आ गया, यानि कि यही temperature क्या कहला है, एक point के रूप में रह गया, और जैसे इसको मिलाते है, एक point के रूप में इस तरह से graph आता है, यानि कि यह point ऐसा, टॉप point ऐसा point आई, जहाँ पर gas एक जटके में किसमे convert होगे, liquid में convert होगे, यानि कि इसे कहता है, करांशी क्या, समझाने का मतलब यह है, कि जैसे temperature बढ़ात तो जैसे जैसे टेंपरेश वैदा आए जो गदाव में परिवर्टित करने वाला पॉइंट दिख्वानी चेटीज लाइन है वो घटती घटती छोटी सी दे जाती है और क्रिटिकल टेंपरेशर पर आते हैं जटके में किसमें कनवर्ट हो जाती है तो यही एक समझाने का तर अब देखिए इस तरफ इस तरफ जो है द्रव है complete रूप से ठीक है इस तरफ गेस है complete रूप से क्योंकि इदर गेस है और इसके बीच में यानिक यहां द्रव और गेस है मैं दूसरे पेंस से लिख रहा हूँ यहां द्रव है एवं गेस है इधर गेस है पूरी तरह और इदर लिक्वीड है ग्राफ को अगर मैं लिख जूँ कुछ भी जैसे M-N-O-P तो इस ग्राफ के M-N-O-P ग्राफ के left hand side में यानि के left hand side में पूरी तरह द्रव है राइट एंड साइड में गेस है और इसके बीच में गेस प्लस द्रव दोनों है तो जैसे जैसे दाफ बढ़ाएंगे यह द्रव में परिवर्थिस होना स्टार्ट होती है यानि कि तो यह द्यान रखें और यानि कि 31 पॉइंट इगर 30 डिगरी जैनि कि ऐसा टेंप्रेचर है जिस वर गेस कंप्लिल रूप से किसमें अगर्ट हो जाती है लिक्विड में यानि कि एक्रिटिकल टेंप्रेचर कहलागता है तो यह एंड्रूज ने एक्सपरिमेंट किय सब्सक्राइब करता हैे इक इस ने ग्राफ थाबित करता है वापस एक इक पार करते हैं वह वापस एक पारन रिपीट कर देता हूं कि जैसे पहले तेरा पॉइंट एक डिग्री से जो ग्राफ प्राप्त हो वो सिच्छे जरेखा के रूप में प्राप्त हो यानि कि जैसे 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 टेंप्रेटर कमान बढ़ाते हैं जो वीकन वाला पार्ट है वो छोटा होता चला जाता है और इंगतिस पर आकर एक बिंद जो दाब होगा यानि कि इस दाब होगा हुँए कि एक लाएगा पीसी तीक़ ऑनतीक और यह आयतन खेलाेगा तो यह कंपलीट एक divides का इंड्रीउउ इस कि इस ख्रांतिक दर पर यानि कि ख्रांतिक तांप आयतन पर जो गेसो का ड़ाल आ फैसलिकि बराबर हो जाता ये खरता न किश्के ब्राबर हो गया क्रांतिक आयतन के, जो आयतन था, गेसो का, वो कहा चला गए, किसके बराबर होगे, क्रांतिक आयतन के, यानि कि V बराबर VC, clear, V बराबर VC हो जाएगा, ठीक है, तो इसको इधर ले क्या हो, V-VC, बराबर 0, इसका क्यूब करो, क्यूब करने पर, V-VC का क्यूब, और 0 का क्यूब तो 0 ही होगा, ठीक है, इसको जैसे ही, ओपन करेंगे हम, तो यह आएगा, V की घाट 3, 3, V की घाट 3, माइनस, 3VC, V स्क्वेर, प्लस, 3VC स्क्वेर, V, माइनस, VC क्यूब, बराबर 0, यह आएगा, इसको सोल करने पर, कैसे सोल करोगा, आप मैं त्रिक बताता हूँ, सोल करने की, V माइनस, VC, स्क्वेर, इन्टो, V माइनस, VC लिख सकते हैं, इसके बात है, A माइनस, B का स्क्वेर क्या होता है, A स्क्वेर, प्लस, V स्क्वेर, माइनस, 2V, VC, V माइनस, VC, V से कुना करोगे, तो V3 हो गया, ठीक है, V, VC स्क्वेर हो जाएगा, V, VC स्क्वेर, फिर यह क स्विस्तख़्वे 10 इसे कें मिसें आएगा सोल करोगे तो मिलीके इए स्विक्रार अब मैं Kauf आता हम वंद्रबॉल कैंगा अन। wonderful equation है P plus, P plus A upon V square, V minus B beraber, R T, यह equation है, clear, चलिए, इसको open करते हैं इस equation को, P V minus P V plus A upon V minus A, B upon V square, बराबर R T, clear, चलिए, यहां से V square को मना जाएगा, तो क्या हो जाएगा, P V cube, P V cube हो जाएगा, minus P B V square, minus, sorry, plus A V, minus A V, बराबर R T, यह R T V square हो जाएगा, इसको, P V cube, minus P B V square, plus A V minus A V, बराबर R T V square, R T को इदर ले कहेंगे, तो P V cube, minus P B V square, plus A V minus A V, R T V square, बराबर 0, ठीक है, चलिए, देखिये, P V cube, minus, चलिए, एक चीज़ देखिये, यहां P का भाग लगाओ, उसमें पहले, P का भाग, P का भाग लगाँ, P से P cancel, V cube, minus B V square, P cancel, plus A upon P into V, minus A B upon P, minus R T upon P into V square बराबर 0, ठीक है, चलिए, चलिए, V cube, यह वाला पद और यह वाला पद देखिये, V square वाला, minus common लिया, plus का B बचेगा, वहां भी plus का बचेगा, R T upon P into V square, ठीक है, P square common आगे, plus A upon P into V minus A B upon P बराबर 0, ठीक है, यह equation निकल करके आगे हमारे पाद, ठीक है, अब हम यहां क्या करें, जो डाब है, उसको रखें, क्रांतिक डाब, और ताब को रख दें, क्रांतिक ताब, क्रिटिकल फिनोमेना की study कर रहे हैं, क्रांतिक वाली condition रख दें, तो क्या हो जाएगा, देखो, V3 minus V3 minus कि प्लस कि अधिए को अधिए को अधिए क्यों अधिए क्या हो जाएगा यहां पर थोड़ी दिख्कत होगे थी सॉप्ट्वेर में वापस स्टार्ट हो गया है बी प्लस आर टी सी हो जाएगा यह बी प्लस आर टी सी अपून पी सी इन्टू वी स्क्वेर क्लियर प्लस आर अपून पी स्टू वी माइनस आ बी अपून पी सी वराबर जीरो यह आ गया निकलके चलिए यह तो यह हो गई एक एक्वेशन हमारी वह आए थी वी क्यूब वाली जो मैंने वी माइनस वी सी को किया था वो थी वी क्यूब minus 3 VC V square plus 3 VC square V minus VC cube बराबर 0 चेले दोनों equation का comparison करें V cube V cube हो गया यह V square वाला पद है यह V square वाला है minus का minus आ गया तो क्या हो जाएगा 3 VC बराबर D plus R TC अपन ती सी हो जाएगा यहाँ आगले वाले देखिए V वाला पद है तो V वाला यह पद है, तो 3 V C square हो जाएगा, बराबर A upon P C, प्लस प्लस हो जाएगा, यह हो जाएगा, और V C cube बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का माइनस आ गया, ऐसे कैसे, V C cube बराबर A B upon P C, तो यह तीन equation आ गई, तो यह इसको नाम देता हूँ, मैं equation 1, 2, 3, clear, अब इस equation क हम जब solve करेंगे, तो इस equation को solve करने पर, जो हमारे पास values आएगी, देखिए, equation 3 में 2 का भाग लगाओ, equation 3 divided by equation 2 करिए, तो क्या हो जाएगा, V C cube बराबर A B upon P C, बराबर A upon P C, cancel out, और V C cube से, V C cube, क्या बचा, V C upon 3, बराबर B, तो V C बराबर आगया, 3B, V C का तो answer आगया, मारे पास critical volume का answer है, 3B के बराबर, ठीक है, V C का मान, हम रख देंगा, equation 2 में, V C का मान, equation 2 में, रखो, तो 3 into, 3B का square, बराबर A upon P C, 3 into 9 हो जाएगा, 9 into 3, then 27B square, बराबर A upon P C, तो P C बराबर हो गया, A upon 27B square, P C critical pressure के value आगया, A upon 27B square, अब P C का value भी आगया, PC का value भी आगया, हमारे पास, तो उसका मान, हम रख दें, equation 1 में, ठीक है, तो equation 1 में, रखिए, next phase के अंदर, equation 1 है, मारी, 3 V C बराबर B plus R T C upon P C, V C का मान है, 3 into 3B, बराबर B, प्लस R T C upon, इसका क्या है, A upon 27B square, चलिए, तोल करिए, B तो इधर लेकिया हैंगे, तो 9B minus B, बराबर R T C upon A into 27B square, उपर चला जाएगा, ठीक है, यह बचेगा, 8B के बराबर, B से square cancel, तो क्या हो जाएगा, देखे, T C बराबर, यह तो इधर आ जाएगा, 8 A upon 27RB, यह value आगे T C गी, तो तीनो value निकल के आगे आगे, हमारे पाद B C के आगे, B C बराबर आगे, 3B, T C बराबर आगे, A upon 27B square, और T C बराबर आगे, 8 A upon 27B square, ठीक है, तो यह तीनो value हमारे पास निकल के आगे, यह derivation आजाता है वह एकगा में, तो तीनो value जो याद भी रखनी हैं आपको, तो next है, हमें A और B की value calculate करने हैं, clear, चलिए, देखे, equation number हमारी देखते हैं, equation number 2 से, equation 2 से, देखे, आप सबने लिख रखी equation, उसी के according देख रहे हैं, equation 2 से बताईए, equation 2 थी हमारी 3 VC square बराबर, A upon PC, तो A बराबर क्या हो गया है, आप से, 3 VC square, PC, ठीक है, A बराबर हो गया, 3 VC square, PC, clear, और equation number, हमारी पास VC की value आए थी, 3B, तो B बराबर क्या हो गया, VC upon 3, तो A और B की value हमारी पास आगई, VC upon 3, अगर याद और आपको VC बराबर 3B आए था, तो B बराबर, और A बराबर आए, 3 VC square into PC, clear, तो यह values हमने calculate कर ली, वान्डरोल समीकन की साहिता से, और critical phenomena को use करते हुए, ओके, अब देखिए, हम एक तरीका और कर सकते हैं, जो हमारी समीकन नमबर 3 है, उसकी साहिता से, A की value और निकाल सकते हैं, समीकन 3 से, समीकन 3 क्या थी, 3 VC cube, sorry, VC cube बराबर, AB upon PC, VC cube का बना है, VC का बना है, VC का बना 3B, तो 3B का cube, यानि की, 27, देखिए, आप लिखते जाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा इसको, 27B cube, ठीक है, B से, स्क्वेर बर कटा, तो A बराबर हो गया, A बराबर हो गया, 27B square PC, इस तरह से आप और भी values निकाल सकते हैं, बहुत सारी values निकाल सकते हैं, clear, 27B square upon PC, तो इससे आप values निकाल सकते हैं, easy है, बहुत है, clear, तो B बराबर VC upon 3 आया, इसके अलाबा हम और values रख सकते हैं यहाँ पर, B की साइटर जिसे यहाँ से B बराबर 27R TC upon 8AC करके निकाल सकते हैं, तो इस तरह से हम PC, VC और TC की calculation कर सकते हैं, easily, और उनकी values निकाल सकते हैं, ठीक है? देखे, आप मैं उम्मीद कराँगा, आप लिखते जा रहे होंगे, अब देखे, जो VC की value, यह B की value जो आई है, यह VC के पदों में आई है, यह जो है, value हमारे पास, यह VC के पदों में है, और जो VC के value है, वो आकुरेट निकाल सकते हैं, PC VC की value में हमें ये A और B की value निकाल नहीं है, अब हमारे equation number आप आईए हमारे equation number 1 पर, चलिए next place के आते हैं, equation 1 क्या कहती है, 3 VC बराबर B plus, 3 VC बराबर B plus RTC अपॉन PC, sorry RTC अपॉन PC, ठीक है, यही है, B plus RTC अपॉन PC, VC का value कितनी है, 3B, B plus RTC अपॉन PC, भी कोई दर लाओगे तो 9 में से 1 जाएंगे तो 8 भी, RTC अपॉन PC, तो B बराबर आगया, RTC अपॉन 8 PC, तो यह आगे B खीक value, भी PC और PC, यह पता हों है, RTC अपॉन 8 PC, clear, चलिए, अब B की value हमारी A का जो फोर्मूला आया है, 27 B square PC, जो लास्ट फोर्मूला था, उसमें B की value रख दें, तो A बराबर हो गया, 27 इंटू, R square, TC square बटे, 64 PC square इंटू PC, PC से square कैंसे, तो A की value आगई, 27 बटे, 64, R square, TC square बटे, PC, तो यह value आगई, A की, 27 बटे, 64, R square, TC square अपॉन PC, तो इस तरह से हमने value रिकाल दी, देखिए, VC बराबर आया, 3 B, TC बराबर आया, 8 A अपॉन 27 R B, PC बराबर आया, A अपॉन 27 B square, clear, 27 B square, A बराबर आया, 27 बटे, 64, R square, TC square अपॉन PC, R square, TC square अपॉन PC, ठीक है, और B बराबर आया, R, TC अपॉन 8 PC, तो यह 5 values आपको याद रखने हैं, clear, अब वॉन्डर वोल्स, इसमें, एंड्र्यूज ने और वॉन्डर वोल्स ने क्या किया, कि R, TC अपॉन PC, VC की value निकाले, 1 अपॉन Z, जो Z था, TV अपॉन RT, उसको क्यांति गतना में, 1 अपॉन Z निकाला, देखें, निकालते हैं, R इंटू, PC की value कितनी है, 8A अपॉन 27RB, इंटू, PC की value है, A अपॉन 27B स्क्वेर, और VC की value है 3B, clear, 27 से 27 कैंसिल, R, R से R केंसिल, ये B, B स्क्वेर हो गया, B स्क्वेर केंसिल, A से A केंसिल, कितना आया, 8Y, 3, यानि कि 2.67, ठीक है, टू, RTC अपॉन PC, VC ये पूंच सकते हैं, RTC अपॉन PC, VC की value बराबर कितनी होती है, तो वो खी 2.67, 8Y, 3, और experimentally जो value आई, वो आई 3 से 4 के बीच में, 3 से 4 के बीच में जो experimental value आई, तो यह थोड़ा सा जो ये difference आ रहा है, इसको बाद में continuity law of corresponding state, उसके द्वारा correct किया गया, corresponding state के law के द्वारा correct किया गया, ठीक है, जो थोड़ा सा difference आ रहा है, वो उहाँ पर correct किया गया और फिर उस union से accordingly accurate आया, तो वांडर वोल्स कुछ हद तक सावित करता है, सब कुछ critical phenomena सबको, बस थोड़ा सा difference आ रहा था, 2.67 और 3 से 4 के बीच में, जो difference आ रहा है, वो corresponding state के द्वारा, corresponding low जो है, corresponding state का जो low है, उसके द्वारा सावित किया गया, और सिद्दे किया गया, ठीक है, तो यह complete derivation है, वांडर वोल्स का क्रांतिक गणों के द्वारा क्रांतिक गठनाओं का फिनोमिना जो है, जो एंड्रूज ने पहले क्रांतिक फिनोमिना के बारे में जान करी दी थी, और उसको experimentally सावित, इन्होंने पूरा complete derivation किया गया, वांडर वोल्स समय करने की साहित का, clear, तो अमीद गेसों को द्रव में बदन लें कि विजियां कौन-कौन सी है, वो पढ़ेंगे, तो एक लास्ट वीडियो राएगा, कैटी जी का, वो अपन नेक्स क्लास के अंदर, नेक्स वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर कोई प्रोब्लम हो तो आप कमेंट करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीद जरूर शेयर करें, ताकि उन तक भी पहुंचे, पूरी नौलेज पहुंचे के में स्क्रेगी, ठीक है, थैंक्यू